इन दोर में सूर्या आर्ट्स स्टूडियो ने एक अधभुद कला प्रदर्शनी लगाई है जिसे नहालने के लिए बड़ी संख्या में कला प्रेमी पहुच रहे हैं यहां लाइब केरी केचर बनाने से लेकर पेंटिंग्स भी बनाई गई हैं जिन में आर्ट के कई रंग देखने को मिल रहे हैं देखे यह रेपोर्ट सूर्या आइट स्टूडियो ने कैनरीज गैलरी में एक पहतरीन कला प्रदर्शनी का आयुचन किया है इस प्रदर्शनी में कई दिल को छू लेने वाली पेंटिंग्स कला प्रेमियों को लुभा रही है पिछले कई सालों से इसी शेत्र में अपना नाम बना चुके सूर्यभान मरावी यहां लाइब पेंटिंग्स और मूर्ती का नर्माड भी कर रहे हैं जिनसे युवाओं को भी काफी कुछ सीखने को मिल रहा है इस आयुजन की कमान क्यूरेटर पूजा सिंग ने संभाल रखी है जिनसे बड़ी संख्या में आइट स्टुडेंट्स चुड़े हैं जो इस नायाप कला को सीख भी रहे हैं इस एक्जबिशन का उद्देश है कि जो हमारे बच्चे आजकल जो मोबाईल पर डिजिटल वर्ल्ड पर घुसे हूँ है अनिमेशन वगरे करते हैं वो डिजिटल वर्ल्ड को छोड़के अपने हैंड पूट्रेट्स हैं हैंड मेड आर्ट्स में आएं और ये हमारे समाज कर अजकल आएं कि कहाना चाहती हूं कि कला से जुड़ीया कलाकार कलाकार से हमारा राष्टर और संसक्रिति टो गहीं न कहीं यह इसके भी अपलिफ्मेंड के लिए बहुत अच्छा है तो ओक हमया आठ से जुड़े ही रहना चाहिए हम इलकुल होना च्य हो और हमारी एक महीने की भी बच्चे जुन्होंने इता आटिस्टिक एग्जबिशन लगाया हुआ है। हम चाहते हैं कि बच्चे डिज्टल वर्ल मॉबाइल छोड़कर आएं और इस कला को सीखें और इसको आगे तक लिके जाएं। आटिस्ट सूर्यभान मरावी का कहना है कि वो इस तरह के कई चृत्र बड़े-बड़े कैनवास पर उकिर चुके हैं। साथ ही कई मौकों पर लाइव मूर्ति नर्मार के कीर्टिमान भी उनके नाम है। सर मैं सबसे पहले स्केचिंग पेंटिंग करता था और अभी मैं इसी साल से स्कल्प्चर स्टार्ट किया हूँ। यह मेरा छटवा स्कल्प्चर है जो लाइव बना रहा हूँ। फोटोग्राप से भी बना लेता हूँ, लाइव भी बना लेता हूँ, इनलार्ज भी कर लेता हूँ और स्माल साइज में भी बना लेता हूँ। इसमें समय की बात करें तो डिटेलिंग के ओपर है, इंप्रेशन तो बहुत जल्दी आ जाता है, दो तीन गंटे में भी हम केरेक्टर दे देते हैं, पर जब डिटेल करने जाते हैं, तो दो तीन दिन भी लगता है हमें इस काम को करने के लिए, और रही बात डिमांड की, तो बहुत सारे जगा पर स्कल्प्चर की डिमांड होती है, पर अच्छे आर्टिस नहीं मिल पाते हैं, वज़ा ये है कि कुछ आर्टिस हैं जो दबे हुए हैं, और कुछ आर्टिस्ट हैं जो करतो रहें पर इसमें महनत जादा होनी के वज़ा से स्कल्प्चर में कोई वैसे इस प्रदर्शनी में अद्भुत कलाक्रतियों से लेकर मनमोह लेने वाली पेंटिंग्स भी भरमार हैं, और कला प्रेमियों के लिए ये प्रदर्शनी किसी बड़ी प्रेणा से कम नहीं, क्योंकि आज के एनिमेशन वाले जमाने में भी हास से बनी ये पेंटिंग्स